नमस्कार and welcome to esmartereveryday channel. दोस्तों आज का ये वीडियो उन सभी साथियों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो teaching सेक्टर में यहाँ पर जाना चाहते हैं। तो मैं दोस्तों यहाँ पर जो है परमानेंट जॉब यहाँ पर बताने वाला हूँ teacher से रिलेटेड और गवर्नमेंट जॉब है दोस्तों। और इसमें पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर 4476 जो है कुल पोस्ट यहाँ पर निकाला गया है। और सैलरी दोस्तों सब कुछ अगर इंसेंटिव वगैरह सब कुछ अगर हम मिला दें तो 60,000 के प्लस दोस्तों सैलरी जो है यहाँ पर चली जाती है। पूरी कंप्लीट जानकारी दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा, कब से इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया चालू हो रहा है और क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या क्वालिफिकेशन है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपका सारा डाउट जो है इस भर्ती से रिलेटेड क्लियर हो सके, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के हम वीडियो में आगे बढ़े। उससे पहले दोस्तों चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करके रखें, क्योंकि आपको इस चैनल पर 100% Authentic and genuine government भर्ती के बारे में ही जानकारी दी जाती है। और यहाँ पर दोस्तों जो फर्स्ट वैकेंसी के बारे में हम बात करने वाले हैं, ये हरियाणा कैडेट के लिए निकाला गया है और इसमें 3863 जो है पोस्ट निकाला गया है, ठीक है। pgt teacher की वैकेंसी है दोस्तों, परमानेंट जॉब है। और ये भी इसमें हम डिस्कस करेंगे क्या अदर स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, ये भी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। इसके अलावा बात करें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया की दोस्तों, तो 21 नवंबर से इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया चालू हो रहा है और 12 दिसंबर 2022 तक आप इसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। और वेबसाइट दोस्तों यहाँ पर बता रखा है, इसी वेबसाइट पर जाके आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन वगैरह करना होगा, ठीक है। अप्लाई वगैरह कैसे करना है यहाँ पर बता रखा है। और इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे कि यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं नेम और तीन, इसमें जो है हरियाणा कैडेट में यहाँ पर आप देख सकते हैं 3863 जो है कुल पोस्ट यहाँ पर निकाला गया है। ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट teacher की, pgt teacher की in various subject and rest of Haryana cadre के लिए। और नीचे जाएंगे तो यहाँ पर अलग अलग teacher की जो पोस्टें हैं अलग अलग सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर निकाला गया है, जैसे कि कॉमर्स हो गया, कंप्यूटर साइंस हो गया, इसके बाद fine arts, history, mathematics, music, physical और इसी प्रकार से यहाँ पर पॉलिटिकल, ठीक है। तो टोटल जो है जैसे कि मैंने बताया था, इन सभी पोस्टों को यहाँ पर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, कैटेगरीज वाइज यहाँ पर देखना चाहते हैं वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। अब बात करें दोस्तों कि इसके लिए दोस्तों यहाँ पर जो एग्जामिनेशन है जो है ये यहाँ पर कब कंडक्ट कराया जाएगा, तो यहाँ पर एग्जामिनेशन की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर सेकंड और थर्ड वीक ऑफ फरवरी 2023 तक आपका जो एग्जामिनेशन है इसके लिए यहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें क्वालिफिकेशन की, अगर आप pgt कॉमर्स के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके पास एमकॉम होना चाहिए with accounting, cost accounting, financial accounting, ठीक है, 50% पासिंग मार्क के साथ। और बीएड होना चाहिए रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी द्वारा, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपका जो मैट्रिक है हिंदी या संस्कृत सब्जेक्ट होना चाहिए और 12th जो बीए एमए विथ हिंदी तो आपका होना ही होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों ये मेन चीज यहाँ पर थर्ड नंबर में देखेंगे, certificate of having qualifying Haryana teaching eligibility test, यानी कि htet का यहाँ पर सर्टिफिकेट होना चाहिए। स्कूल teacher एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि स्टेट वाला भी अगर आपके पास है, अगर आप अदर स्टेट के रहते हैं तो स्टेट का भी अगर आपने टीईटी यहाँ पर क्वालिफाई किया हुआ है तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और हरियाणा के टीईटी अगर आपने दिया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि कंसिस्टेंट गुड एकेडमिक रिकॉर्ड जो है आपका होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा pgt कंप्यूटर साइंस के लिए भी यहाँ पर आप देख सकते हैं और सभी के लिए यहाँ पर जो है क्वालिफिकेशन यहाँ पर बताया हुआ है, तो ये आपको अच्छे से यहाँ पर चेक कर लेना है। आप जिस भी यहाँ पर सब्जेक्ट के teacher बनना चाहते हैं उससे रिलेटेड यहाँ पर क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, समझ गए। इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे नीचे कि यहाँ पर पे स्केल के बारे में बता रखा है, तो यहाँ पर 47,600 रुपये तो आपका जो पे स्केल तो है यहाँ पर मिनिमम जो बेसिक है ये तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, साथ में अदर और भी अलाउंसेस वगैरह जोड़ दें तो आपकी सैलरी जो है 60,000 प्लस यहाँ पर चली जाती है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर नीचे जाएंगे तो यहाँ पर और भी सारी चीज़ें यहाँ पर बता रखा है, एलिजिबिलिटी कंडीशन, नेशनलिटी वगैरह यहाँ पर बता रखा है, कौन कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है। एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर 18 वर्ष तो मिनिमम होना चाहिए, 18 से 42 साल तक कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और एज का जो कैलकुलेशन है दोस्तों 12/12/2022 तक यहाँ पर किया जाएगा, यानी कि 12/12/2022 तक जो आपकी एज है मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 42 ईयर्स तक होना चाहिए, तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एज का रिलैक्सेशन का लाभ यहाँ पर आप देख सकते हैं किनको किनको मिलेगा, कितना कितना दिया जाएगा, ये यहाँ पर आपको देख लेना है, यहाँ पर पूरा यहाँ पर बता रखा है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें फीस वगैरह आपको यहाँ पर कितना पेमेंट करना होगा, तो फीस के बारे में यहाँ पर बता रखा है कि अगर आप male candidate general category including department son of ex serviceman of Haryana के लिए यहाँ पर 1000 रुपये पे है। For male candidate for general और reserve category for other state के लिए भी यहाँ पर 1000 रुपये यहाँ पर पेमेंट करना होगा, तो अदर स्टेट भी अप्लाई कर सकते हैं, समझ गए। इसके अलावा दोस्तों for all female candidate general category included female department of ESM of Haryana only 250 रुपये देना है और फीमेल कैंडिडेट ऑफ जनरल और ऑल रिजर्व कैटेगरी को यहाँ पर 250 रुपये यहाँ पर आपको पेमेंट वगैरह यहाँ पर करनी है। इसके अलावा 250 रुपये यहाँ पर आपको देना होगा मेल और female candidate of SC, BCA, BCA B, ESM category of Haryana only को 250 रुपये, इकोनॉमी वीकर सेक्शन EWS को भी 250 रुपये यहाँ पर पेमेंट करना होगा। फीस किनको नहीं देना है, जो कैंडिडेट यहाँ पर personal with disability category candidate हैं और 40% से अबव डिसेबिलिटी कंडीशन है उनकी, तो वो दोस्तों हरियाणा के ही रहने वाले हैं, उनको दोस्तों किसी प्रकार का कोई फीस वगैरह यहाँ पर नहीं पेमेंट करना है, समझ गए। तो ये सारी कंडीशन है दोस्तों। और पहले दोस्तों मैंने जो दिखाया था आपको हरियाणा कैडेट का, और ये जो आप देख पा रहे हैं ये जो वैकेंसी है मेवाड़ कैडेट के लिए निकाला गया है, ये भी pgt teacher की भी वैकेंसी है। सेम जो भी यहाँ पर डेट है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस का सब कुछ सेम है, लास्ट डेट वगैरह सब कुछ सेम है, ठीक है, और एलिजिबिलिटी वगैरह सब कुछ सेम है। तो यहाँ पर आपको देख लेना है किस किस पोस्ट में वैकेंसी है, बायोलॉजी की, केमिस्ट्री की, commerce, computer science, economics, Hindi, fine art, geography, Hindi, history, home science, mathematics और यहाँ पर म्यूजिक teacher की वैकेंसी है, physical education, physics, political science, psychology और सोशियोलॉजी और उर्दू teacher की यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। और इसमें हम पोस्ट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर 613 जो है कुल पोस्ट यहाँ पर जारी किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर अलग अलग कैडेट में वैकेंसी आई हुई है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इन दोनों में, हरियाणा कैडेट में और यहाँ पर मेवाड़ कैडेट में, दोनों के लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास हरियाणा टीईटी का अगर आपने एग्जाम क्वालिफाई किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने स्टेट का टीईटी यहाँ पर क्वालिफाई किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी कैंडिडेट यहाँ पर अदर स्टेट भी अप्लाई कर सकता है, बाकी सारी कंडीशन यहाँ पर सेम है। तो इस वीडियो में इतना ही। इस भर्ती को जरूर आप दूसरे तक शेयर कीजिएगा ताकि सभी जो है यहाँ पर कैंडिडेट जो यहाँ पर teaching सेक्टर में जाना चाहते हैं, परमानेंट जॉब है दोस्तों, उनको ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद।